हेलो फ्रेंड्स पिंकी की दुनिया में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे अलू चना रेसिपी तो यह देखिए मैं यह जो देशी चने होते हैं वो लिये हैं और इनको मैंने रात को भिगा दिया था और सोबे इनको दो सीटी लगा के बॉयल कर लिया है और पांच अलू क्यां लिये हैं जिनको मैंने बॉइल करलिया तीन टमाटर और पांच हरीमिर्च लिया है हरीमिर्च को आप कमिया ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेश्ट के अकॉर्डिंग और इसमें डालने के लिए और क्या-क्यश यह वह आपको बताती हूं चने जो है मैंने देखिए इस ततरीके से बॉइल कर लिये हैं कि आरयाम से तूट जाएन ना की ज्यादा गुलें देखिए इस तरीके से दवाने पर आराम से पिचख Zाएन इस तरीके से इनको मैंने बॉइल कर लिया और इसमें डालने के लिए अब हमको चाहिए यह लेसुन प्याज और अधरक का पेस्ट है यह पेस्ट जो है हम लोगों ने सिल्वर्टे पे पीसा है आप चाहें तो मिक्सर का भी यूज कर सकती है बट में इसको दिहाती स्टाइल में बना रही हूं इसलिए हमने इसको आला है लहसुन प्याज और अधरक तो आप जिस तरीके से जितनी सब्जी बनाएं उतनी कौंटिटी में अपने हिसाब से लहसुन प्याज अधरक और हरी मिर्च को डाल सकते हैं तो इसमें मैंने दो चमश ऑईल डाल दिया है रिफाइंड और अब हम इसमें डालेंगे हरी हरी मिर्च और झीले कि बिल्कुल देहाती style हमें हम बनाएंग जैसे अब मैं डाल देंगे यह बनाए है और इस सबसे जοड़ा टेश्ट सब तो आप चाहें तो सिलवट्टे का ही यूज करें में जहां तक कहूंगी लेकिन जिनके पास सिलवट्टा अबलेवल नहीं है वो लोग मिक्सर का भी यूज कर सकते हैं तो इस पेश्टे को हम लोग अच्छे तरीके से आप इसको चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक है क्योंकि जब भी हम ग्रेवी वाली सबजी बनाते हैं तो थोड़ा ज्यादा पड़ता है तो यह देखिए पेश्ट हमारा अच्छे तरीके से भूनने लगा है और पेश्ट को हमें आराम से मंदी फ्लैम पर आराम से भूनना है चलाते हुए ताकि लगे ना पेश्ट क्य साइस से पेश्ट भूनता है तब तक मसाल तयार लेती हुँ तो यह मसाले में मैंने घर मसाला लिया है लाल मिर्च हलदी पावडर धनिया पाउडर और ये मिक्स मसाला है तो मैं अपने टेस्ट कर ऐइंग एक चमपच लाल मिर्ट ढालूंगी और और पेश्ट जो है धनिया पाउडर तो यहां दो चमपच में धनिया पाउडर डाल लेती हूं और आसा उर्मेश छो है मैं इसमें हलंदी Süddailad करूंगे और गरह मसाएं भी अभी डाल दूँगी इस पेश्ट गों हमको यह जो मसाला मैंने बनाए है इसका हमें पेष्ट बनाना है तो इसम आब हम लोक्त बदाओं डाल डालने के अच्छे तरीके से तो यह स्स optimum एंट मिला दिया ताकि जो घनिया पाउडर है कूं अच्छे प्रीकै 서er तो जाएं तो इधर देखिए हमारा अगोडर्ण और रॉटर का कि हमारा रहा भूणने लगा है अच्छे तरीकेसे तो मैं सोने लेती हूं थे अश्कों अधर बूं लेती हुआ है कि इसथि जलाते हुए तो ये देखिए पेश्ट हमारा अच्छे तरीके से एकदम golden रंग का हो गया है देखिए मैं इसको बहुत अच्छे से चलाते हुए भूना है अब हम इसमें जो हमने मसाला तयार किया था गीला उसको डालेंगे देखिए इसको डालने के बाद भी हम इसको अच्छे तरीके से भूनेंगे मंदी आच पर ही आपको यह सब कुछ चलाना है और देखिए इसको मिक्स कर लेते हैं तो यह देखिए इस तरीके से हमें आराम से इसको मंदी आच पर ही भूनना है इसको भूनने में भी हमें चार से पांच मिनट लगी जाता है और इस तरीके हैं बट इस तरीके से जब हम लोग अपने घर में खाना बनाते हैं तो कुछ अच्छा महसूस होता है तो आप भी बनाईएगा और खाईएगा और बच्चे भी इनको कभी-कभी बनाते हैं तो बहुत टेस्ट के साथ इसको खाते हैं तो यह देखिए मसाला जो है मेरा ओइल फिर भी इसको थोड़ा टाइम लगेगा भुनने में तो यह देखिए अच्छे तरीके से मैं इसको चलाते हुए भुन लेते हूं और अगर आपको मेरे रस्पी अच्छी लगी हो तो लाइक शेर और कमेंट करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और यह देखिए मसाला म नहीं सब्सक्राइब करें झालें अच्छे से मिलने तक इसमें चलाँगे तो यह देखिए टमाटर भी मेरे अच्छे तरीके haya है और अभालू उसमें और अभाव जो और इसमें उसमें लिये थे उनको मैंने ऐसे करके मसल लिया Liter हाई ज्यादा दोचारचार मों में इसा वाहर है क्याुकि जब भी पतीले निद्व सब्सक्राट ना उसको बचूट जाते हैं तो इस तरीके से हम जादा तेज ना चलाते हुए आराम से इनको मिक्स करेंगे देखिए सब्जी हमारी कितनी नाजवा अभी से लगने लगी है देखिए तो इस स्टाइल से आप सब्जी बनाएंगे बहुत अच्छी लगती है और यह एकदम अच्छी अच्छा तरीका है बनान के लिए पकाएंगे तो मैं ढख देती हूं और पांच मिनट बाद देखती हूं तो यह देखिए पांच मिनट मेरा हो गया है और यह देखिए सब्जी हमारी कितनी अच्छी दिखने लगी है सारी चीजे जो है मसाले में मिक्स हो गई है और नमक का आप इसे ध्यान रखे नमक जो है आप जब मसाला बनाए नमक विर्च वाला तो उसमें ही डाल दे और अब हम इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा पानी एड़ कर देंगे क्योंकि सब्जी जब हमारी ठंडी हो जाती है तो जम जाती है इसलिए मैं इसमें एक कटोरी के करीब पा पानी है तो उसमें थोड़ा सा पानी एड़ करना पड़ता है वरना जो आलू की सब्जी फिर ठंडी होने के बाद में जम जाती है और यह देखिए पांच मिट ढखने के बाद में मैंने इसको हटा लिया है और देखिए सब्जी हमारी कितिनी टेश्टी और लाजवाब ल आया जाता है आप इस तरीकों को देखिएगा और इंजॉय कीजिएगा और देखिए यह देखिए मैंने सब कल्ले के लिए निकाल ली है और देखिए कितनी अच्छी लग रही है हमारी सब्जी बिलकुल बन करके तयार है आप इसको पूरी पराठे आलू किसी भी चीज के साथ धनिये से गानिस करके खा सकते हैं और आज के लिए इतना ही थैंक यूँ